तो Friends आज का मारा टॉपिक है इलेक्टर स्टेटिक्स और आज हम इलेक्टर स्टेटिक्स में नेट दिसंबर 2016 का एक और कोस्टन सॉल्व करेंगे और ये कोस्टन पार्ट सी का कोश्टन है तो Friends कोस्ट इस तरीके से two uniformly charged insulating solid sphere A and B both of radius A carry total charges plus का Q and minus का Q respectively तो the spheres are placed touching each other as shown in the figure तो if the potential at the center of sphere A is VA and center of B is BB तो then the difference between VA minus VA is options are 1, 2, 3, 4 तो friends इस question में यहाँ पर आपको दो insulating sphere दिये हुए हैं A और B और इनके अपर इसके अपर प्रस का क्यों चार्ज है इसके अपर माइनस का क्यों चार्ज है अब आपने इन दोनों sphere को आपस में test करकर रख दिया है तब आपको यह बताना है कि इन दोनों के बीच में कितना potential difference होगा तो आईए friends अब इस question को यहाँ पर हम solve करते हैं तो सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ non-conducting sphere के लिए क्या potential होता है तो हम यहाँ पर लिख लेता है potential for non-conducting sphere तो friends जो हमारा non-conducting sphere होता है इसके लिए जो हमारे पास potential होता है हम यहाँ पर इसको लिख लेते हैं अब यह जो हमारा potential है friends यह हमारा है inside तो inside हम यहाँ पर लिखेंगे outside तो सभी को पता होता है कि outside क्या होता है तो friends हम यहाँ पर बात करते हैं inside की तो यहाँ पर हमारे पास inside potential आपका कितना होता inside potential तो आपका जो inside potential होता है friends वो हमारे पास कुछ इस तरीके से हो जाएगा इसको यहाँ पर लिख लेंगे V यह हमारे पास है inside यानि कि किसी भी point P पर जैसे suppose करो friends यहाँ पर आपको यह एक sphere दिया हुआ है इस तरीके से यह आपके पास क्या एक non-conducting sphere है और इस sphere की जो radius है यह मेरे पास कितनी है capital R तो आपने क्या कराए friends अब आप यहाँ पर इस point P पर आप क्या निकाल ले हो potential यह आपके पास है point P तो मैं इसको यहाँ पर point P consider कर लेता हूँ कि point P पर आपका कितना potential होगा तो point P पर आपका potential कितना होगा हम यहाँ पर देखेंगे तो friends यह हो जाएगा आपके पास KQ upon R यहाँ पर आप इसको लिखेंगे तो यह हो जाएगा आपका KQ upon R bracket friends यह होता है आपका 3 minus आप इसको लिखेंगे यहाँ पर R square upon capital R square friends क्योंकि इसकी जो हमारे पास distance होती है यह जो हमारे पास radius है इस small circle की यह हमारे पास कितनी है smaller तो यह जो आपका potential है यह potential है आपका point P पर इस पर आपका potential है अब यह तो आपका potential आ गया inside the non-conducting sphere अब अगर आपको यहाँ पर center पर लिखना है कि इसके center पर कितना potential होगा तो friends हम यहाँ पर लिखाएंगे potential at the center तो friends अगर आपको center पर potential लिखना है तो इसका मतलब है R is equal to 0 आप यहाँ पर put करेंगे तो आपके पास आ जाएगा VC तो यहां पर आपके पास कितना आ जाएगा तो यह हो जाएगा आपका 3KQ upon 2R तो friend इतना potential ना आपका inside मतलब center पर होता है किसके non-conducting sphere के अगर आपके पास एक non-conducting sphere है उसके case में आपका तो center पर potential होगा वो हमारे पास होगा 3KQ upon 2R तो यह आप निकला अब friend यहाँ पर आपको question में क्या दिया हुए friend question में आपके पास यहाँ पर 2 sphere है एक sphere आपके पास यह है और friend एक sphere आपके पास कुछ इस तरीके का है यह आपके पास एक sphere है इसके अपर जो आपके पास charge है वो minus का Q है इसके अपर जो charge है वो आपका plus का Q है अब friend यह क्या है आपका यहाँ से यह आपका center है इसकी radius A है इसी तरीके से यह आपका center इस की radius ए है यह आपका a square आ है यह आपका a waspair a है या आपका एक b है तो Toff आप आप हम यह फilia पर निकालेंगे potential तो हम यहाँपर potential निकालेंगे तो फ्रींटंइस eje किसे पर हम potential all is fair e कि friends जो आपका spare A है उस पे कितना potential है तो friend यहाँ पर लिख लेंगे VA अब जो यहाँ पर आपका potential VA पर मतलब इसके center पर कितना potential है तो friend A पर खुद की वज़े से यानि कि VA A मतलब आपका खुद की वज़े से और friend A आपका जो A पर potential है वो B की वज़े से यानि कि potential on A due to B, यह हमारे पास, अब आपको इनके center पर निकालना है, तो friend देखिए, अब अभी हमने पढ़ा है, तो इसका तो यह हमारा center है, friend अगर मैं A, अगर मैं A square की बात करता हूँ, तो A square के लिए तो वो खुद का center है, अब आपको पता है कि center पर कितना potential था, तो friend center पर potential हो जाएगा K, 3, K, Q, upon यह हमारे पास है, 2R, यह हमारे पास है, अब friends minus, यहाँ पर देखिए, चार्ज कैसा है minus का, अब यहाँ से यहाँ तक का distance कितना है, इसके center तक का 2 है, मतलब अगर अब अगर आप square A पे potential निकालना चाहते हो, तो friend B के लिए तो वो point outside है, आपका जो potential due to minus का Q है, वो A पर कैसा है, outside है ना, तो friends यहाँ से आपके पास कितना आएगा, minus का K, Q, अब यह distance कितना है, total 2A, अब friends sorry sorry, यहाँ पर भी आपके पास कितना आएगा, यह मेरे पास आएग तो यहाँ तक आपने कर लिया है, इस तरीके से, अब friend अगर मैं यहाँ पर इसको simplify करता हूँ, तो simplify करके आपके पास कितना आजाएगा, देखिए, यह तो आजाएगा मेरे पास 2KQ upon 2A, friend इससे हमारा यह cancel हो गया, तो आपके पास कितना आगया, KQ upon A, तो यह तो मेरे पास VA आगया, तो आपके पास जो VA की value निकल के आईए, वह आईए, KQ upon 2, और सॉरी, A, यह हमारे पास है, A, तो यहाँ पर आपके पास VA की value आगया, अब हम निकालेंगे आपका BB, तो friend अब जो हमारे पास potential है, यहाँ पर हम लिखेंगे, potential on B, कि B के अपर कितना potential है, तो friend पर आजाएगा BB, अब आप देखेंगे, तो अब हमारा B के अपर, पोटेंशल है, वो खुद B की वज़े से होगा, और friend B के अपर के potential है, वो एक यह रिज़े से होगा, अब आप देखिए, BB कितना होजाएगा, तो friend B पे, बी की वज़े से potential है, वो होगा minus, क्योंकि minus का क् 3KQ upon यहां पर आजाएगा 2A, प्लस का साइन, अब फ्रेंग देखिए B के अपपर अब आपका यहां पर आपका पॉइंट ए यहां पर B, यह आपका पॉइंट ए बी, इसकी वज़े आप A से तो यह दूर, A से कहाँ पर है, A से तो यह तो यह दिस्टेंस पर है, यानि कि A के बहार है तो फ्रेंट जब a के बहार है तो बहार वाला फॉर्मला लगा देंगे तो यह हमारे पास हो जाएगा kq upon 2a अब फ्रेंट यहां से अब इसको हम simplify करेंगे तो कितना आ जाएगा मेरे पास तो यह आ जाएगा कि मेरे पास जो वीवी आ गया है वो मेरे पास है माइनस का kq upon a तो यह हमारे पास इस तरीके से निकल कर आ चुका है अब तो फ्रेंट हमारे पास वीवी आ गया है हमारे पास वीवी आ चुका है तो अब आपको क्या निकालना था तो फ्रेंट हमको यहाँ पर calculate करना था वीए minus का b b तो अब आप देखिए कि va की value कितनी है तो friend va की value है k q upon a तो यह तो आपके पास है k q upon a minus अब यहाँ पर हो जाएगा minus का k q upon a अब friend दोनों के दोनों हमारे add हो रहे हैं तो यह हो जाएगा 2 k q upon यहाँ पर आप लगा देंगे इसको a अब friend k की value लगाएंगे तो यह हो जाएगा हमारे पास 2 q upon आप इसको लिखेंगे 4 pi epsilon 0 a friend इससे ही हमारा cancel हो जाएगा तो आपके पास कितना आ गया है q upon 2 pi epsilon 0 a तो friend हमारे पास जो va minus का vva इसकी value आ चुकी है q upon यह हमारे पास है 2 pi epsilon 0 a तो friend यह तो हमारे पास इस question का answer एक वारा आप में आप आप आपस चेक कर लेता है कि हमारे यहाँ पर options में क्या answer है तो friend एक वारा में आप आप आपस चेक करते हैं तो देखिए यहाँ पर friend इन दोनों में तो minus sign आ रहा है तो यह भी नहीं हो सकता और यह भी नहीं हो सकता क्योंकि minus का sign आ रहा है friends यहाँ पर आपके पास आ रहा है q upon 4 pi epsilon 0 जबकि नीचे 2 आ रहा है तो यह भी नहीं हो सकता इसमें आ रहा है आपका q upon 2 pi epsilon 0 a तो friends यह हमारा यहाँ पर right answer है तो इसका मतलब है कि आपका यहाँ पर right option है वो मेरे पास है option c तो यहाँ पर लिख देंगे कि option c हमारा friend यहाँ पर आपका correct answer है इस तरीके से तो friends यह था आज का हमारा question अगर एक question आपको यहाँ पर समझ में आ गया हो तो इसको like कर देना अगर समझ में नहीं आया हो तो dislike कर देना लेकिन वीडियो के अपर response जरूर करना friend जाते जाते last में आपसे एक बात करना चाहता हूँ कि अगर अभी तक आपने मेरे को telegram पर follow नहीं किया है तो आप मेरे को telegram पर follow कर लीजे telegram पर follow करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है just potential geek को like करना है subscribe करना है और follow करना है तो friend यह था तो friends मिलता है आपसे आप में next वीडियो में तब तक के लिए thank you keep learning बाई बाई friends जैसे कि आप लोगों को पता है कि मैं unacademic के platform पर physical science का plus educator हूँ और मैं यहाँ पर आपको physical science की life classes देता हूँ तो मैं यहाँ पर आपको CSIR net physical science की life classes प्रोवाइड कराता हूँ अब मैं आपको थोड़ा सा अपने plus classes के बारे बता देता हूँ किसका क्या benefit है तो friends यहाँ पर आपको daily 90 minute की class मिलती है यानि कि तेड़ घंटे की हमारी class होती है हर तीन class के बार आपको यहाँ पर dot clear session मिलता है जिसमें आप अपने dot को clear कर सकते हैं यहाँ पर आपको lessons wise quiz मिलता है question मिलता है जैसे कि friends करता है कि हम जो भी lessons यहाँ पर पढ़ता है केवल और केवल exam oriented मैं यहाँ पर आपको पढ़ाता हूं तो आप मेरे को यहाँ पर जल्दी से follow कर लीजिए unacademy के platform पर और मेरे in courses का registration कर लीजिए यह मेरा नाम है unacademy पर ललिप कुमार और यह मेरी profile है इस तरीके से और friends अगर आप मेरे courses पर discount चाते हैं तो आपको मेरा refer code potentialg का use करना होगा potentialg का use करने से आपको 10% का discount मिल जाता है तो यह था तो friends जल्दी से आप मेरे इस course के यहाँ पर registration कर लीजिए